अस्सलामुअलैकुम, मैं जुलेखा अरफा जुलेखा's किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया से सॉफ्ट बोहरी चिकन कटलेट्स। बहुत ही बढ़िया झटपट घर पर आसानी से बन जाते हैं और बहुत ही डिलीशियस लगते हैं। जो बाहर आपने अगर बोहरी मोहल्ले में खाया होगा तो आपको तो पता ही होगा फिर मैं क्या बोल रही हूँ। तो ये देखिए मैं एक तोड़कर भी दिखा दी क्या बढ़िया माशाल्लाह सॉफ्ट है। तो चलिए बनाते हैं इसकी रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बोहरी मोहल्ला के चिकन कटलेट्स बनाते हैं। चलिए ये बढ़िया से कटलेट बनाने के लिए आधा किलो चिकन बोनलेस लीजिए, मीडियम पीस कीजिएगा चर्बी निकालने के बाद और दो तीन पानी से धो के नितारने के लिए छन्नी के ऊपर साइड पर रख दीजिएगा। अच्छा, मैं थाई पोर्शन हमेशा इस्तेमाल करती हूँ, इससे सॉफ्ट बनते हैं। आप चाहें तो ब्रेस्ट पोर्शन भी ले सकते हैं। खीमा मत लीजिएगा, कोशिश कीजिए अगर आपको ये ऐसे बोनलेस ही मिल जाए पीसेस करके वही बेहतर रहेंगे। इसे एक चॉपर के अंदर डाल दीजिए। अब इसमें डाल दीजिए थोड़ा सा हरा धनिया धोकर यानी कि कोथमीर। मैं दो हरी मिर्ची डाल रही हूँ, आप तीन चार डाल सकते हैं अपने स्वाद अनुसार। एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल दीजिए। मैं नमक आधा छोटे चाय का चम्मच डाल रही हूँ, आप कम या ज़्यादा अपने स्वाद अनुसार कर सकते हैं। मेरे पास है ना चिली फ्लेक्स थ्री फोर छोटा चाय का चम्मच ही है तो मैं वो डाल रही हूँ। इसके साथ साथ फिर मैं मिर्च बढ़ाने के लिए एक हरी मिर्ची और एक्स्ट्रा ऐड कर रही हूँ। बट आप चाहें तो आप वन एक छोटा चाय का चम्मच चिली फ्लेक्स डालें तो फिर ये हरी मिर्ची डालने की ज़रूरत नहीं है। एक छोटा चाय का चम्मच भुना और पिसा ज़ीरा पाउडर डाल दीजिए। आधा छोटा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर। मैं यहाँ थ्री फोर छोटा चाय का चम्मच चाट मसाला डाल रही हूँ, आप आधा छोटा चाय का चम्मच भी डाल सकते हैं। और आधा छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर डाल दीजिए। एक बाउल में साफ पानी ले लीजिए, इसके अंदर डाल दीजिए तीन ब्रेड के पीसेस और कुछ सेकंड्स के लिए बस रहने दीजिए। उसके बाद इस तरीके से निचोड़ लीजिए हल्के हाथ से और ये डाल दीजिए। ये ब्रेड डालने से ना हमारे जो कटलेट है ये अच्छे सॉफ्ट बनेंगे। अब इसको आप ढक्कन लगा दीजिए और अच्छा पीस लीजिए और ये देखिए ऐसे। अच्छा, जब आप पीस लें अच्छे से, अब इसे खोल लीजिए और मैं यहाँ डाल देती हूँ दो छोटे चाय के चम्मच भुना और दरदरा पीसा हुआ साबुत धनिया। मुझे बहुत पसंद है दरदरे ये साबुत धनिया की खुशबू। और थोड़ा सा कोथमीर यानी कि हरा धनिया भी डाल दीजिए फिर से और ढककर बस फ्यू सेकेंड्स ही घुमा लीजिए कि जो हमारा हरा धनिया है आपको फ्रेशली कटा हुआ अंदर दिखे। ये देखिए ऐसे। और चलिए ये बन चुका है तो मैं अब इसे एक बाउल में निकाल लेती हूँ। आप थोड़ा सा हाथ में लेके देख लीजिए मैनेजेबल है कि नहीं है। मेरे तो परफेक्टली मैनेजेबल, अगर आपका नहीं है तो आधा घंटा फ्रिज में रहने दीजिए। अब तब भी मैनेजेबल ना हो तो थोड़ा सा आप एक दो टेबलस्पून जितना ब्रेड क्रम्स डालकर मिक्स कर लीजिएगा। कोशिश कीजिए ब्रेड क्रम्स ना डालें, उससे सख्त होने के चांसेस हैं। चलिए अब हाथों को थोड़ा सा तेल से ग्रीस कर लीजिए। अब एक मीडियम पोर्शन लीजिए मिक्सचर का और इसे डायरेक्टली हमारे जो ब्रेड क्रम्स है इसके अंदर डाल दीजिए, उलट पलट कर दीजिए उन्हें, अच्छे से वेल कोट कर दीजिए और इस तरीके से प्रेस कीजिए अंदर ही। हाँ, जब आप ब्रेड क्रम्स में उसे कोट करें वहाँ अच्छे से उलट पलट करते हुए प्रेस कर लिया तो अब हाथ में लेकर इसे अच्छा शेप दे दीजिए। अब आपको मोटा नहीं देना है, आपको पतला शेप देना है। तो कोशिश कीजिए कि हथेली से आप इस तरीके से दबाते जाएं सो that ये पतली और चपटी बनती जाए।
तो और बेहतर बनेगी। और जब पतली और चपटी बन जाए तो आप इसे साइड पर रख दीजिए। इसी तरीके से सारे बना लीजिए। अच्छा, शेप आप मतलब साइज़ जो है आप चाहे तो बड़ी भी बना सकते हैं, आप चाहे तो छोटी भी बना सकते हैं। मैं मीडियम साइज़ की बना रही हूँ, लेकिन ये जो ब्रेड क्रम्स है अच्छे से फिर से उलट पलट करते हुए अच्छे से वेल कोट कर दीजिएगा। अब मैं इसे साइड पर रख देती हूँ। इसी तरीके से मैं सारे बना लेती हूँ। मैंने 11 बना ली है। अब आपकी जितनी बनती हो आप उतनी बनाइएगा। तो ये बन गए हमारे चिकन कटलेट्स, एकदम बढ़िया से चपटे वाले और थोड़े बड़े-बड़े भी बने, आप देख सकते हैं। आप इसे स्टोर करके फ्रीज़ करके तकरीबन एक डेढ़ हफ्ते तक रख के खा सकते हैं। आप इसे एज इट इज़ फ्रिज के अंदर रख दीजिए, थोड़े अच्छे कड़क हो जाएंगे तो इसे जिप लॉक बैग के अंदर डालकर फ्रीज़र में डाल दीजिए। जब भी मन करे निकालें, थॉ करें और खाएं। एक बड़े से बाउल के अंदर एक अंडा फोड़ लीजिए, उसे बहुत अच्छे से फेंट लीजिए। मैंने कुछ भी नहीं डाला है इसके अंदर, अंडे के अंदर। और साइड पर तेल गरम करने रख दीजिए फ्राई पैन के अंदर। मेरी फ्राई पैन स्टील की है तो मैंने यहाँ थिक बॉटम कढ़ाई ली है। अच्छा अच्छा गर्म हो जाए तो मीडियम आंच कर दीजिए। और ये जो हमारी चिकन है ना, पीस को बहुत अच्छे से उलट पलट करके बहुत अच्छे से लोटिए, हाँ, अंडे के अंदर। ये देखिए, आप देख सकते हैं मैं 2 से 3 बार इसे लोट रही हूँ और फिर डाल रही हूँ, सो that बराबर से सब और हमारी ये जो अंडा है लगे, नहीं तो जहाँ जहाँ अंडा नहीं लगेगा ना तो वहाँ हमारी ये जो चिकन है ना वो काली हो जाएगी। चलिए मैं 3 पीस डाल देती हूँ और इसे मीडियम आंच पर पकने दीजिए। जब 1 मिनट हो जाए तो इसे पलट दीजिए और उलट पलट करते हुए तकरीबन 4-5 मिनट में तो हमारी ये चिकन पक जाएगी, क्योंकि कीमा है और बाहर से लाल भी हो जाएगी और क्रिस्पी हो जाएगी। चलिए 4-5 मिनट हो चुकी है, क्रिस्पी भी हो चुकी है और लाइट गोल्डन ब्राउन भी हो चुकी है। तो इन्हें निकाल कर नितार कर मैंने छन्नी के ऊपर रख दिया है। आप डायरेक्टली टिश्यू पेपर के ऊपर डाल सकते हैं। ये देखिए बढ़िया सी मैंने फिर से 2-3 डाल दी है और इसे भी मैं फ्राई कर लेती हूँ। आप देख सकते हैं कैसी जालीदार बनी है, क्योंकि बाहर वहाँ पर अगर आपने बोहरी मोहल्ला में खाई होगी तो इसी तरीके से जालीदार बनती है। चलिए ये भी मैं निकाल लेती हूँ और ये बन गई हमारी बढ़िया सी bohri style chicken cutlet. पहले मैंने छन्नी के ऊपर रहने दिया, जो तेल नितर गया उसके बाद टिश्यू पेपर से उलट पलट करते हुए एक्सेसिव तेल पोंछ लिया। तो चलिए ये बन गए हैं और मैं इसे सर्व कर रही हूँ लाल चटनी के साथ। वैसे मैंने साइड पर हरी चटनी रखी है जो फ्रेम में नहीं दिखा रही हूँ आपको, लेकिन उसके साथ भी मैं सर्व कर रही हूँ। अब आपकी मर्जी है, आप किसी भी चटनी के साथ सर्व कीजिए। वैसे दोनों भी चटनियों का लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। हरी मिर्चियाँ आप अपने स्वाद अनुसार डालिएगा, नमक अपने स्वाद अनुसार डालिएगा, चिली फ्लेक्स भी अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। एक मैं आपको तोड़कर दिखा देती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैसे तो आप देख सकते हैं कितने जालीदार बने हैं और ये देख सकते हैं आप माशाअल्लाह, और कितने अच्छे सॉफ्ट भी हैं और बहुत ज़्यादा डिलीशियस है। और एक और बात, जो चाट मसाला है इसमें थोड़ा सा चटपटा लग रहा है क्योंकि मैंने 3/4 छोटा चाय का चम्मच डाला है, लेकिन आपको ज़्यादा चाट मसाले का फ्लेवर नहीं चाहिए तो आप 1/4 छोटा चाय का चम्मच डाल सकते हैं या टोटली उसे स्किप कर दीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर ये रेसिपी बनाए तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।